शहीदों के सम्मान में निकाली गई Tiranga Yatra के बीच Faridabad का Ballabhgarh आज भारत माता के जयकारों से गूंज उठा। बारिश और सड़कों पर जलभराव के बावजूद हाथों में तिरंगा लिए भाजपा के हजारों कार्यकर्ता Tiranga Yatra में शामिल हुए और इस दौरान उन्होंने शहीदों के सम्मान में जमकर नारे लगाए। ये Tiranga Yatra कैबिनेट मंत्री Moolchand Sharma के नेतृत्व में निकाली गई। यात्रा को हरी झंडी दिखाने से पहले मंत्री Moolchand Sharma ने शहीदों को पुष्प अर्पित किए और उसके बाद पूरे Ballabhgarh में तकरीबन दस किलोमीटर तक Tiranga Yatra निकाली गई।
ये Tiranga Yatra भारत का सम्मान है। ये शहीदों के नाम से एक सौ पैंतीस करोड़ देश के वासी, जिन शहीदों ने अपनी कुर्बानी देकर भारत की सीमा को सुरक्षित करता है, आम आदमी के व्यापारी, कर्मचारी, आप भूमि जो खेती किसान है, सबका सम्मान बढ़ाया है। इस तिरंगा के इस तिरंगा के सम्मान में आज ये यात्रा निकाली जा रही है। पूरे Haryana में एक से पंद्रह तक ये यात्रा रहेगी। और आज बारिश छः घंटे से बारिश लगातार है। उस बारिश के मौसम में हजारों मोटरसाइकिल, हजारों कार्यकर्ता एक लाइन में लगे हुए हैं और एक यात्रा झंडा को लेकर भारत माँ के जयकार लगा रखे हैं। ये भारतीय जनता पार्टी के तमाम लोग भारत माँ की जय कर रहे हैं।
कितने कार्यकर्ताओं ने इसमें हिस्सा लिया है, कितने लोगों ने हिस्सा लिया है?
आप देखिए, आपका जहाँ तक चैनल जाएगा वहाँ तक झंडा, तिरंगा, मोटरसाइकिल यात्रा, जहाँ तक आप कैमरा करो, हजारों की तादाद में ये लोग आज इस बारिश के मौसम में बारिश के मौसम में सबसे ज़्यादा जहाँ तक कैमरा करोगे वहीं तक आपकी यात्रा के लंबे काफिला चला हुआ है।
लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
ये लोगों के भारत के प्रति तिरंगे के समर्पित तिरंगा का सम्मान करना चाहिए सब लोगों को। तिरंगा का सम्मान इस देश का सम्मान है, एक सौ पैंतीस करोड़ लोगों का सम्मान है। और प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के नेतृत्व में जो ऐतिहासिक विकाया है, जो ऐतिहासिक काम हुए, उस नेतृत्व को देखते हुए आम लोगों में जोश है, मुख्यमंत्री के नेतृत्व में जोश है, जो सारा है उसका ही सम्मान है।
Tiranga Yatra में शामिल हुए भाजपा कार्यकर्ताओं का जोश देखते ही बन रहा था। सड़कों पर भारी जलभराव के बीच कार्यकर्ताओं के पैर नहीं थमे, वो तिरंगा लेकर आगे बढ़ते गए और भारत माता के जयकारे लगाते गए। भाजपा की इस Tiranga Yatra में केंद्रीय राज्य मंत्री Krishnapal Gurjar ने भी हिस्सा लिया और इस दौरान उन्होंने कहा कि इस Tiranga Yatra का मुख्य उद्देश्य लोगों के अंदर राष्ट्रवाद को जिंदा रखना है।
यात्रा में शामिल हुए हैं, क्या मानते हैं, क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, जिन्होंने देश के लिए बलिदान दिया उन शहीदों के नाम पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी और युवा मोर्चा मिलकर ये Tiranga Yatra निकाल रहे हैं। अपने शहीदों को याद करना उनके लिए सबसे बड़ी मैं समझता हूँ श्रद्धांजलि है। तो उन्होंने देश के लिए शहादत दी, उनकी याद में, उनकी स्मृति में पूरे देश में ये Tiranga Yatra निकाली जा रही है।
Ballabhgarh की इस Tiranga Yatra क्या मानते हैं इतनी भारी तादाद में जो लोग इकट्ठा हुए हैं?
देखिए देखिए देश की आज़ादी के पिछहत्तरवां साल चल रहा है और पिछहत्तरवें साल में भारतीय जनता पार्टी मोदी सरकार ने उसको भव्य स्तर पर मनाने का संकल्प लिया है। तो अनेक तरह देशभक्ति के कार्यक्रम चलेंगे इस पूरे साल और इस पिछहत्तरवें आज़ादी के पिछहत्तरवें साल को पूरे देश में धूमधाम से मनाया जाएगा और आज़ादी के लिए जिन लोगों ने कुर्बानी दी उन लोगों को याद किया जाएगा।
बता दें कि एक अगस्त से यानी आज से अगले पंद्रह अगस्त तक भाजपा Haryana भर में Tiranga Yatra का आयोजन करेगी। भाजपा की इस Tiranga Yatra को आंदोलनकारी किसान नेता एक षड्यंत्र करार दे रहे हैं, जो आंदोलन को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है। दरअसल किसान नेताओं का कहना है कि अगर किसान यात्रा के दौरान भाजपा नेताओं का विरोध करेंगे तो किसानों को तिरंगे का दुश्मन बना दिया जाएगा, जिसके चलते किसान नेताओं ने भाजपा की Tiranga Yatra का विरोध नहीं करने का फैसला लिया है। Ballabhgarh से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।